नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब तो आईए आज मैं यहां पर सलोनी की रेस्पी आप लोगों के साथ शेयर करूंगी क्योंकि आ रहा है तेवहार और तीजा में बहुत सारे पकवान बनते हैं तो यहां पर मैंने सबसे पहले सलोनी बनाई है और यह देखिए कितनी सॉफ् रहता है और यह खाने में भी बहुत अच्छी लगती है और आप इसको अच्छे एयर टाइट कंटेनर में एकदम स्टोर करके महिने भर के लिए भी रख सकते हैं यह प्रकार का स्नाक हो जाता है जो अपन चाय के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं तो यहां पर मैंने मैंदा च् कि tramacology तो कलांजी मैंने बहुत मतलब ठू़री ज्यादा ही ढाला यह क्योंकि कलांजी इसमें बहुत अच्छी लगती है अब मैं इसमें डालेंगी नमक क्योंकि मैं यह नमकीन वाली बना रही हूं तो इसमें हम अपने जितना नमक खाते हैं इसकी इसमें से नमक डाल दे और इसमें मैंने बिल्कुल एक पिंच के करीब डाला है सोडा है अब मैं इसे बहुत अच्छे से मिक्स करने के बाद अच्छे से गूथ लूँगी और यह देखिए यहां पर थोड़ा थोड़ा पाने डालते हुए मैं इसको बहुत अच्छे से गुत रही हूं आटे को और यहां पर देखिए हमारा आटा बिल्कुल तैयार है तो यह देखिए इतना सॉफ्ट होना चाहिए और हम ऐसे कम से कम चार-पांच मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख दूँगी ढांके जब तक हम साइड में यहां पर चड़ा लेते हैं तेल और तेल को हमको मीडियम टू लो फ्लेम में रखना है हमें इससे बिल्कुल हाय नहीं करना है और गरम भी हमें मीडियम टू लो फ्लेम में ही होने देना है तो जब तक हमारा तेल गरम हो रहा है आईए हम अपनी चलोनी काट लेते हैं तो यहां पीचो आटा हमने रेस्ट के ल अब मैं इसे चाकू की मदद से काट लूँगी अगर आपको मेरा चैनल पसंद आता है तो आप इसे प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती है मुझे कमेंड करके जरूर बताइएगा तो अब मैं चाकू की काट लूँगी दम छोटे छोटे चोटे और आई अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे तो मैं एक चाकू की मदद से इसको प्लेट में देखिए दीरे-दीरे निकाल रहे हूं और यह बिलकुल आसानी से निकल जाता है और जैसे आपको लग रहे है तो जब आप इसको में डालेंगे तो यह एक-एक से लोनी बिल्कुल अलग-अलग हो जाएगी और बहुत अच्छे से फ्राय भी हो जाएगी तो चलिए आईए अब हमें से कडाई में हमारा तेल भी गरम हो गया है तो मीडियम तू लो फ्लेम पे ही हम इसको रखेंगे तो यह देखिए मैंने तक अच्छी कूर्कूरी होंगी वह नहीं कच्छी रह जाएगी और यह देखिए अपना कलर चेंज करने लगी है तो हमें इसे थोड़ा सा ब्राउन होने देना है थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन तो यह देखिए मेरी सलोनी बिल्कुल बनके हो चुकी है रेडी तो अम मैं ज तक उल्डन के लुकी हो चःस वरी देना है पिरन बनके हो चीपम का के लाम थ्चित हो चीज़ा है थेए मेम और बनका रजरे हो नहीन है दो लानिए देन के लुझश जा भराऊश से ओ्र टो यहांचा है उज़ को अर चीज़ दॉना